पाठ ग्यारहां संगती का प्रभाव पाठ परिचे अलबर्ट आइंस्टाइन जैसे महान व्यज्ञानिक के संपर्क में रहकर उनकी ड्राइवर की सोच भी महान बन गई अलबर्ट का मानना था कि मनुष्य को अपने लिए ही नहीं बलकि औरों के लिए भी बहुत कुछ करना होगा जीवन मूल्य परिश्रम और लगन, व्यज्ञानिक दृष्टिकूण का विकास, एक अच्छे श्रोता के गुण होना, कर्दव निष्ठा तथा सकारात्मक सोच को बढ़ावा हमारे समाज में तरह तरह के लोग हैं हमारी सोच हमारे आसपास के वातावरण पर निर्भर करती है अच्छी सोच, अकसर औरों को अपने रंग में रंग लेती है क्यूं? है न? ऐसी ही अच्छी सोच रखने वाले, महान वैज्ञानिक अलबर्ट आइंस्टाइन का नाम तो आपने अवश्य सुना होगा उनमें एक विशेश बात ये थी, कि वे जिस काम को हाथ में लेते, उसे पूरी लगन के साथ पूरा करते थे अलबर्ट को सापेक्षता नामक भौतिकी के विशे पर शोध करने के दोरान बड़े-बड़े विश्व विध्यालयों में जाना पड़ता था वे लेक्षर देते और नई बात का ज्यान होने पर उसका प्रयोग अपने विशे में करते अलबर्ट की कार का ड्राइवर भी जहां-जहां उनके साथ जाता, उनका लेक्षर अवश्य सुनता इसका परिणाम ये हुआ कि लेक्षर सुनते सुनते उसे भी एक-एक शब्द याद हो गया था एक दिन अलबर्ट आइंस्टाइन किसी विश्व विध्यालय में लेक्षर देने जा रहे थे तबे उनके ड्राइवर ने कहा सर, आप जो भी लेक्षर देते हैं, वह इतना आसान होता है कि सुनकर कोई भी दे सकता है उस दिन आइंस्टाइन एक ऐसे विश्व विध्यालय में जा रहे थी, जहां सब उनका नाम तो जानते थी पर उन्होंने कभी अलबर्ट को देखा न था कुछ देव सूचने के बाद उन्होंने अपने ड्राइवर से कहा यदि लेक्षर देना तुम्हें आसान लगता है तो इस बार मैं कार चलाता हूँ और तुम लेक्षर देने जाओ ड्राइवर ने ये प्रस्ताव खुशी-खुशी स्वीकार किया दोनों ने अपने अपने कपड़े बदले और विश्र विद्याले जहाँ पहुँचे वहाँ पहुँचकर दोनों कार से बाहर निकले और विश्र विद्याले पहुँचे एल्बर्ट की कहा नूसार ड्राइवर ने लेक्षर देना शुरू किया वहां मौझूद बड़े बड़े प्रोफेसरों को भी इस बात की भनक तक न लगी कि लेक्चर देने वाले आइंस्टाइन नहीं, बलकि कोई और है लेक्चर खत्म होने की बाद, एक प्रोफेसर ने आकर आइंस्टाइन बने ड्राइवर से एक सवाल किया तो उसने जवाब देते हुए कहा, इतने आसान सवाल का जवाब तो मेरा ड्राइवर ही दे देगा फिर क्या था, सब के सवालों के जवाब ड्राइवर बने आइंस्टाइन ने ही दिये जब सवालों का सिलसिला खत्म हुआ, तो आइंस्टाइन ने आगे आकर सब को बताया कि लक्चर देने वाला वास्ता में उनका ड्राइवर था ये सच्चाई सुनकर सब आश्चरे चकित हो उठे वे सोच में पड़ गए कि जो चीजें बड़े-बड़े वैज्ञानिक नहीं समझ पाते उन्हें एक ड्राइवर ने इतनी आसानी से सब को कैसे समझा दिया तो देखा आपने किस तरह एक साधारन ड्राइवर की सोच एक महान वेज्ञानिक के संपर्क में रहने के कारण इतनी महान हो गए ये सब आइंस्टाइन के प्रभाव के कारण ही संभव हो सका अपने गुणों के बल पर साधारन लोगों के बीच रहने वाले अलबर्ट आइंस्टाइन ने विज्ञान के क्षेत्र में अपनी एक अलग पहचान बना ली थी नई जानकारी अलबर्ट आइंस्टाइन ने सापेक्षता के सिध्धान्त Theory of Relativity की खोजगी उन्होंने पता लगाया कि प्रकाश, अंतरेक्ष तथा समय के साथ साथ सोरे आदी नक्षत्रों के स्थिती की गर्णा के लिए चौथा कुछ भी जरूरी है ये चौथा कुछ ही सापेक्षता का सिध्धान्त कहलाया 1921 में Albert Einstein को Nobel पुरुषकार से सम्मानित किया गया